दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि चाणक्य का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उन्होंने तक्षशिला में अपनी शिक्षा प्राप्त की, जिसे कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। चाणक्य के अनुसार पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में दो गुना ज्यादा भूख, चार गुना ज्यादा शर्म, छह गुना ज्यादा साहस और काम वासना आठ गुना ज्यादा होती है। आचार्य चाणक्य के अनुसार बेवकूफ़ी करना, छल कपट का सहारा लेना, झूठ बोलना, क्रूर रहना आदि कुछ महिलाओं के व्यक्तित्व के प्राकृतिक दोष हैं। साथ ही चाणक्य का यह भी कहना था कि शाही परिवार, नासमझ मनुष्य, सांप, आग और महिलाओं से सदैव बचकर रहना चाहिए, यह कभी भी घातक साबित हो सकते हैं। इंसान ऐसा जिसने कभी झूठ ना बोला हो संभव है, लेकिन आचार्य चाणक्य के अनुसार झूठ बोलने का जिम्मा केवल महिलाओं के ही पास है। महिलाओं के विषय में चाणक्य का कहना था कि वह कभी स्थिर नहीं रह सकती, उनका मस्तिष्क बहुत शीघ्र बदलता है, इसलिए उन पर विश्वास नहीं किया जा सकता। आचार्य चाणक्य का कहना था कि एक व्यक्ति को कभी न दें शाही जींस वाले जानवर, साथ ही हथियारों से लैस इंसान और महिलाओं पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह कभी भी धोखा दे सकते हैं। जीवन में कुछ सीखना हो तो उसके लिए भी आचार्य चाणक्य ने रास्ते बताए हैं। चाणक्य के अनुसार अगर कभी नम्रता सीखनी हो तो राजकुमारों से सीखनी चाहिए, वहीं संवाद की कला पंडितों से, झूठ बोलना जुआरियों से और धोखा देना महिलाओं से सीखना चाहिए। आप जानते हैं कि महिलाएं अपने पतियों के लिए व्रत रखती हैं। जाहिर सी बात है कि उनके द्वारा यह सब अपने पति की खुशहाली और उसकी लंबी आयु की कामना के लिए किया जाता है। लेकिन आचार्य चाणक्य का कहना था कि वे महिलाएं जो अपने पति की इच्छा के विरुद्ध जाकर व्रत रखती हैं, इससे उनके पति की उम्र कम हो जाती है। इतना ही नहीं, स्वयं अपने हाथ से नर्क का द्वार खोलती हैं और साथ ही वह अपने पति के लिए भी पतन का रास्ता तैयार करती हैं। आचार्य चाणक्य ने यह प्रमाणित किया था कि वह महिलाओं को एक वस्तु से ज्यादा और कुछ नहीं समझते थे। चाणक्य के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपने अच्छे समय के लिए धन और स्त्री को बचाकर रखना चाहिए और बुरे समय में सबसे पहले इनका ही त्याग करना चाहिए। संभव है कि उस समय के हालातों के मद्देनजर आचार्य चाणक्य के कथन सही कहे जा सकते हों। वैसे भी हमारे समाज में शुरुआत से ही महिलाओं को पुरुषों के अधीन रखा गया है, इसलिए उन्होंने भी महिलाओं को मर्यादा में बांधने के लिए यह कथन कहे हों। लेकिन आज के दौर में यह किसी भी रूप में ना तो उनसे मेल खाते हैं और ना ही उन पर लागू होते हैं। प्रेम से भरी हुई आंखें, श्रद्धा से झुका हुआ सिर, सहयोग करते हुए हाथ, सन्मार्ग पर चलते हुए पांव और सत्य से जुड़ी हुई बातें ईश्वर की पसंदीदा चीजें हैं।
जब भी जीवन के बारे में सोचो तब यह सदैव याद रखना चाहिए कि पछतावा अतीत बदल नहीं सकता और चिंता भविष्य को संवार नहीं सकती। केवल एकाग्रता से किया गया परिश्रम वास्तविक चमत्कार करता है। सो आज का वीडियो समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसी ही एक और नई वीडियो में।